स्टूडेंट, हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? देखो गले में प्रॉब्लम है, कोई नहीं। हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? गुड इवनिंग सभी को। आज के इस क्लास में हम लेके आ गए हैं आपके m.sc का, ये है क्लास नंबर मेरे को लगता है जहां तक 35 है, ठीक है। हम पढ़े नॉन कॉर्डेटा, इसके पहले के 36 और 34 Classes हो गए हैं, ये 34 ही था बट कल नहीं हो पाया पूरा वीडियो, तो हम लोग आज के क्लास में कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है। तो चलते हैं, क्लास स्टार्ट करते हैं। अपने अपने ग्रुप में आप बच्चों को बता दीजिएगा सर ऑनलाइन Classes स्टार्ट हो चुकी हैं, जल्दी से सब लोग आ जाइए। जितने लोग आए हैं सभी का मोस्ट वेलकम है। आज के इस क्लास में हम देखेंगे क्या, यहाँ पे हम लोग डील करने वाले हैं स्पेशली और CESTODA जो Classes था, क्या जिसको CESTODA भी कहते हैं लोग, कस्टोडे जो क्लास था, हाँ, उनके बारे में लार्वा स्टेज देखेंगे, क्योंकि हम लोग HELMINTHES के लार्वा फॉर्म को देखे थे। कल हमने काफ़ी जो मेन इंपॉर्टेंट लार्वा था कल के क्लास में हमने खत्म कर लिया था, ठीक है। अब जो काफ़ी, अ, कुछ बचे खुचे लार्वा हैं उनको भी हम लोग यहाँ पे कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक। Good evening, good evening. Okay Sonali Maurya, आप भी क्या हुआ सोनाली, क्या कहना चाह रही हो? प्रतिभा ओके सर, ओके बेटा ऐड हो जाओ ना जाके, टेलीग्राम चैनल जो है VNR Classes आप सर्च कर लो, वहां पे ऐड हो जाओ, ठीक। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। गला साफ हो चुका है, ठीक है। तो चलते हैं, तो लार्वा फॉर्म को देखते हैं। और लार्वा फॉर्म हम लोग कल के क्लासों में हमने ट्रेमेटोडा के बारे में बात कर लिया था कि आखिरकार ट्रेमेटोडा का क्लास जो अंदर था उसमें हमने, अ, लार्वा देख लिया था। यानी फर्स्ट पार्ट हमारे पास जो था कल के क्लास का, ठीक है, यानी प्लेटाहेलमिन्थीज का जो पहला पार्ट है, कल हमने यहाँ पे इस वाले पार्ट को पूरा कर लिया था, ठीक है। ध्यान देना, फर्स्ट पार्ट हमारा यहाँ से निकल गया था और आज के क्लास में हम इनको सेकंड क्लास आज देखेंगे। देखेंगे एनेडा में टाइम बच जाएगा तो एनेडा के भी लार्वा स्टेज को देख लिया जाएगा आज के ही क्लास में, ताकि आपके लिए पूरा एक क्लि-, अ, आपका भी मो-, मोस्ट वेलकम। ओके बेटा, ओके ओके, चलते हैं। अब यहाँ पे हमने कल के Classes में देख लिया था, जो बच्चे नहीं आए होंगे कल की वीडियो आप देख लीजिएगा, ठीक है। मैं बाद में डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप देख लीजिएगा उसको भी। ये सारा कल हो गया था। हमने कल कल क्या देखा था बेटा, हमने एक बार इंट्रो, यहाँ से हमने इंट्रोडक्शन कर लिया था HELMINTHES के बारे में, और यहाँ पे जो ट्रिमेटोडा लार्वा, अ, Classes था उसके मैंने इंट्रोडक्शन पढ़ लिए थे, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे मर्सीडियम जो लार्वा था, यहाँ पे इसके बारे में हमने बात कर लिया था, जो फर्स्ट लार्वा था, ठीक है। उसके बाद इसका फिगर था, उसके बाद स्पोरोसिस्ट लार्वा सेकेंड नंबर में आता था, हम लोग इनके बारे में बात कर लेते थे, ठीक है। उसके बाद ये इनका भी फिगर हो गया था। यहाँ पे हमने रेडिया लार्वा जो नंबर थर्ड का लार्वा था, मैंने इसके बारे में बात कर लिया था। उसके बाद ये उसका फिगर हो गया था। उसके बाद यहाँ पे, और यहाँ पे क्या जो क्रेस्टेसिया लार्वा था, इनके बारे में बात हमने कर लिया था। उसके बाद मे-, अ, हमने मेटा के बारे में बात कर लिया था, यानी ये पांचवा नंबर हो गया। पाँचवें नंबर पाँच लार्वा कल हम लोगों ने काफी अच्छे तरीके से डील कर लिया था, ठीक है, यही हुआ था ना कल के शिवम मिश्रा, ओके ग्लूनिंग। आ, कल के Classes में हमने पाँच लार्वा स्टेज को काफी अच्छे तरीके से डिटेल करने की कोशिश किया था और आज हम लोग उसी सीरीज में आगे बढ़ रहे हैं और देखेंगे यहाँ पे जो हमारे पास सिस्टोड बोलते हैं इसको, CESTODA जो लार्वा और क्लास है किसका, CESTODA क्लास है, उसके हम LARVAL FORM को देखेंगे और LARVAL FORM देखने से पहले हम उसके जनरल फीचर्स को देखेंगे। क्या करेंगे, जनरल फीचर्स के बारे में बात करेंगे। आखिरकार CESTODA लार्वा के बारे में क्या कहता है, इसको CESTODA भी लोग कुछ लोग कहते हैं, कुछ लोग CESTODA कहते हैं, ठीक है, तो कोई नहीं, वो एस है तो ये सी है, इसको यही प्रॉब्लम करता है, ठीक। तो बात करेंगे इसके बारे में कि आखिरकार जितने भी हमारे सिस्टोड या कैस्टोड होते हैं इनके बारे में बात करें तो सबसे पहला बात होना है कि ये सबसे ज्यादा जितने भी हमारे प्लेटाहेलमिन्थीज का सबसे बेहतर यदि कोई एग्जांपल रिकमेंड करता है तो ये कह सकते हो, और सबसे ज्यादा जितने भी प्लेट लाइक एनिमल्स होते हैं, फ्लैट वर्म जिसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, फ्लैट वर्म बोलते हैं, जितने भी सबसे ज्यादा specialised of the flat worm, यानी ये पूरा जो कंडीशंस हैं या पूरा हमारा क्लास है ये फ्लैट वर्म के लिए विशेष रूप से जाना जाता है। क्या विशेष रूप से जाना जाता है? क्यों बेटा? क्योंकि इनकी जो स्ट्रक्चर्स होती है वो प्लेट लाइक स्ट्रक्चर्स के साथ आती है, ठीक। अब दूसरी चीज कि ये कह रहा है कि <laughs> यहाँ पे और all endoparasites vertebrates from fishes to mammal, यानी जितने भी लोग होते हैं इस पूरे क्लास के अंदर जितने भी एनिमल पाए जाएँगे सारे सारे एनिमल कैसे होंगे बेटा, इंडो पैरासाइट्स होंगे, और वो किसमें, वर्टिब्रेट्स के अंदर, खासकर जो हमारी फिशेस होती हैं, मछलियाँ होती हैं, जो एनिमल होते हैं उनके अंदर ये इंडो पैरासाइट उनके बॉडी के अंदर होकर उनसे लगातार क्या करते हैं, न्यूट्रिएंट लेते हैं, यानी होस्ट का अपने होस्ट और उन्हें सॉरी उनको होस्ट और अपने गेस्ट बन के लगातार न्यूट्रिएंट करते हैं। तो हमने पहले वाले क्लास में पैरासिटिज्म जब हमने पढ़ाना स्टार्ट किया था उसमें हमने इंडो पैरासाइट और एक्सो पैरासाइट के बारे में सारा टॉपिक बता दिया था, ठीक। तो आप पहले पॉइंट में क्या याद रखेंगे कि जितने भी कस्टोड जितने भी होते हैं वो most specialised of the flat worm होते हैं, और ये इंडो पैरासाइट सभी के सभी, यानी किसी की बात नहीं कर रहा, सभी के सभी इंडो पैरासाइट्स के रूप में काम करते हुए नजर आते हैं, ठीक है। वो भी इंडो पैरासाइट कहाँ पे होंगे बेटा, ये जितने भी वर्टिब्रेट्स होते हैं और फिशेस होते हैं उनके बॉडी के अंदर, उनके इंडो पैरासाइट, उनके मतलब पूरी की पूरी जो बॉडी कैविटी है उनके अंदर देखने के लिए मिल जाते हैं, ठीक। अब यहाँ पे बात करते हैं अगला, कहता है they are commonly called the tapeworm. हम इन्हें क्या बोलते हैं, कॉमन फॉर्म में इन्हें टैपवर्म भी नाम देते हैं। तो आप याद रखिएगा टैपवर्म किसे कहते हैं, आने वाले जो लार्वा उनको भी याद रखिएगा क्योंकि पेपर में कभी पूछ सकता है कि टैपवर्म के लार्वा के बारे में इंट्रोड्यूस करिए। तो टैपवर्म किसको बोलते हैं, क्लास CESTODA के लोगों को टैपवर्म बोला जाता है, ठीक है। बोलता है दे आर लॉन्ग, ये लंबे होते हैं, फ्लैट होते हैं, रिबन लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, शेप के बेसिस पे देखा जाए कैसे धागे नुमा, ऐसे पतले से जो फित्ती होती है, फित्ती जिसको बोलते हैं, पहले जो आ, पहले के मूवी देखे तो लड़कियाँ अपने सर में यहाँ पे बाल के साथ पतली पतली फीते बांधती थी ना, पट्टियाँ। अभी हम लोग छब्बीस जनवरी हुआ, पंद्रह अगस्त हुआ, तो छब्बीस जनवरी और पंद्रह अगस्त में हम लोगों ने खासकर वो जो पूरा पतला पतला रिबन बांधते नहीं, जस्ट लाइक वही बात कर रहा है कि इनकी शेप कैसी होती है, रिबन लाइक होती है, लंबे होते हैं, फ्लैट यानी चपटे होते हैं, ठीक। उसके बाद बेटा आगे बात करें, अगले नंबर फोर पे देखा है कि काफी शांत स्वभाव के लोग होते हैं। कैसे होते हैं? काफी शांत स्वभाव के लोग होते हैं, यानी इनमें और हेड नहीं पाया जाता, ठीक, इनमें सर नहीं पाया, मतलब सर नहीं होता, ठीक है, और इनमें कोई ऐसा ऑर्गन भी देखने मिलता, और इनमें ना ही सिलोम मिलता है, ना ही इनमें सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट होता है, ना ही कोई अदर जो सिस्टम्स हैं वो प्रेजेंट होते हैं, ना ही इनमें स्केलेटल सिस्टम प्रेजेंट होते हैं, और उत्सर्जन के लिए एक्सक्रीटरी सिस्टम के लिए भी यहाँ पे कोई भी सिस्टम नहीं बना होता है, और यहाँ पे कोई भी फूड ट्रैक भी देखने के लिए नहीं मिलता है, ठीक है। मतलब किसी भी तरीके से कह लो कि कोई भी सिस्टम मैकेनिज्म यानी सिस्टम लेवल का कोई भी और इनके अंदर ऑर्गन देखने के लिए नहीं मिलता है। तो क्या क्या नहीं होगा बेटा? तो हम कह सकते हैं सिलोम नहीं होगा, सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं होगा, मतलब सर्कुलेटरी सिस्टम जो होती है उसकी मैकेनिज्म नहीं होगी, स्केलेटन नहीं होगा, एक्सक्रीटरी सिस्टम नहीं होगा, और ना ही उनके अंदर फूड कैनाल भी देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। इनमें से एक आध दो भी याद कर लोगे तो अच्छे तरीके से याद हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े थोड़ा सा और आगे बढ़े तो यहाँ पे क्या कहते हैं, कहते हैं कि the body contain osmo regulation and water, अच्छा एक्सपोशन सिस्टम, यानी कहने का मतलब है कि इनके बॉडी में जो आस्मो नियम, आस्मो रेगुलेशंस होते हैं वो एक इनके बॉडी के अंदर, इनको हिंदी में बोलते हैं जल निकास सिस्टम, यानी पूरे बॉडी के अंदर एक क्या होता है, वाटर को बाहर की ओर एक्सपोर्ट करने के लिए वहाँ पे एक सिस्टम बने होते हैं जो लगातार क्या कहते हैं आस्मो रेगुलेशन में काम करते हैं। आस्मो रेगुलेशन का मतलब होता है कि ये उत्सर्जन भी करेगा, ये रिस्पायरेशन भी करेगा, मतलब बाकी जितने भी काम है सब मिला जुला के यही कर लेगा, ठीक है। तो आप इन पॉइंट्स को याद रखिएगा। एक्सप्लेशन सिस्टम के बारे में बात कर रहा है। अगला बोल रहा बेटा ये हेर्माफ्रोडाइट। अच्छा, ये कहने का मतलब क्या है कि यदि हम लोग CESTODA के देखते हैं क्या, ओके गुड, ओके अच्छा गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग। डेली क्लास चलती है कोमल, कहाँ थी आप, ठीक है। अब यहाँ बात करते हैं हम लोग टैपवर्म के बारे में। तो ऐसा देखा जाता है कि जो टैपवर्म के बीच यानी टैपवर्म के बीच क्या होते हैं, हर्माफ्रोडाइट में देखने को मिलता है। हर्माफ्रोडाइट का मतलब होता है कि आ, इनके अंदर कैसे और ये द्विलिंगी होते हैं। कैसे होते हैं? द्विलिंगी होते हैं। द्विलिंगी का मतलब होता है कि और मोनो मतलब इनके अंदर मेल ऑर्गन और फीमेल ऑर्गन दोनों एक ही ऑर्गन के अंदर देखने के लिए मिल जाता है। केवल एक ही ऐसा एक जीव होता है जिसको बोलते हैं यहाँ पे डाइकोएसिसा। क्या बोलते हैं, इधर लिखा होगा कहीं, और कहाँ गया, और हाँ यहाँ पे डाइकोएसिसा। डाइकोएसिसा ऐसा एक आ, कह सकते हो एक, एक एक्सेप्शनल है इनके बॉडी के अंदर, ठीक है। इनके बॉडी के अंदर कहीं ना कहीं आ, कोई भी कह सकते हो कि इनके अंदर और मेल एंड फीमेल अलग अलग होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं? मेल एंड फीमेल अलग अलग होते हैं। यदि बात करें इनके बॉडी में, और हम लोग बात करें किसके, रिप्रोडक्टिव सेल्स के बारे में, तो होता क्या है कि इनकी जो जनन ग्रंथियां होती हैं, मतलब कहीं ना कहीं क्या होती है, रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स होते हैं, कहीं दिखा होगा यहाँ पे, कहता द ग्लैंड्स आर, अच्छा जो इनके अंदर जो रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स होते हैं वो मेजेनकाइम कोशिकाओं से बने होते हैं। क्या होते हैं? मेजेनकाइम कोशिकाओं से बने होते हैं। तो आपको कभी-कभी मल्टीपल चॉइस के फॉर्म में कभी पूछ सकता है बेटा कि बताओ कि जो हमारे Cestoda होते हैं उनके अंदर जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं वो किसके बने होते हैं, तो आप बता दीजिएगा कि मेसेनकाइम जो होते हैं क्या मेसेनकाइम से बने होते हैं, ठीक है। और बढ़िया सी बात यहाँ पे कहेगा कि डाइजेनेटिक होते हैं। कैसे होते हैं? डाइजेनिक। डाइजेनिक परजीवी का मतलब होता है कि इनकी जो पूरी पूरी जनरेशन होती है, लाइफ साइकिल्स होती है, दो अलग अलग होस्ट पे डिपेंड होती है। क्या? दो अलग अलग होस्ट पे डिपेंड होती है। जब दो अलग अलग होस्ट पे डिपेंड होती है तो हम उसे डाइजेनिक कहते हैं। जब एक ही होस्ट पे डिपेंड होता है उसको मोनोजेनिक कहते हैं। और दो से अधिक जीवों पे जब वो अपने होस्ट को बनाते हैं तो हम उन्हें सिंपल फॉर्म में क्या बोलते हैं बेटा? पॉलीजेनिक और पैरासाइट्स के नाम से आते हैं। तो आप ध्यान दीजिएगा कि इस वाले पूरे क्लास में पाए जाने वाले जो एनिमल्स होंगे वो इंडो पैरासाइट्स होंगे, और इंडो पैरासाइट्स में डाइजेनिक होंगे, मतलब दो होस्ट को क्लियर करेंगे अपने पूरे लाइफ साइकिल के अंदर, ठीक है। ये पूरा टॉपिक आपको याद हो जाएगा। अब होता है कि जो इनके इग होते हैं, इग के बारे में बात किया जाता है कि भैया इग क्या है। इग में देखा जाता है कि जो इनकी इग होती है, इग में दो लार्वा स्टेज बनता है। किसके? दो लार्वा स्टेज बनता है। पहला यहाँ पे हेक्साकैंथ बनता है और दूसरा ओंकोस्पीयर बनता है। क्या? ओकोस्पीयर और हेंथा हेक्साकेंथ, ठीक है। हेक्साकेंथ और ओकोस्पीयर दो और यहाँ पे लार्वा डेवलप होता है और दोनों लार्वा के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो ये आपके रहा ये टॉपिक बेटा, ये इंट्रो पार्ट रहा। तो आप इन दोनों यहाँ पे हेक्साकेंथ के बारे में और यहाँ पे यहाँ पे और क्या है ऑन्कोस्पीयर के बारे में, ये दोनों लार्वा आप याद करिएगा इन Classes के अंदर, ठीक है। कोई डाउट होता बता दो। सोना बेटा बॉटनी क्लास देखो हम m.Sc. नहीं किए हैं बॉटनी से, तो हमको बॉटनी की Classes तो नहीं समझ में आती। आ, सर खाली हो जाते हैं, बोला गया है अगले सत्र से शायद आपको बॉटनी और Zoology दोनों की Classes लोग देने की कोशिश करेंगे, ठीक है। यदि आप देख रहे हैं वीडियो बेटा तो प्लीज आप अपना सपोर्ट वीडियो के साथ दीजिए। सभी लोगों से बोलता हूं कि बड़ी मेहनत लगता है, दिन भर थका थका रहता हूं, लेकिन बस केवल आप अच्छे से पढ़ सको और आने वाले जनरेशन में आप टीचर बनोगे और अच्छे तरीके से बच्चों को पढ़ा सको, इसलिए रात को थके थके होने के बाद भी आपको वीडियो हम लोग प्रोवाइड करते हैं, ताकि बच्चे को ऐसा ना लगे कि हमको कोई पढ़ाने वाला नहीं है। नहीं भैया, हम आपके साथ हैं, जितनी भी बहनें हैं मैं उनके साथ हूँ, एकदम जितना हो सकता है उतना आपका हेल्प करता रहूंगा जैसे करता आ रहा हूँ, ठीक है। तो प्लीज सारे बच्चे जो भी है आप दोस्तों को बताइए, लाइक है बोलिए, बच्चे सब्सक्राइब करें, अधिक से अधिक अपने ग्रुप मेंबर जो है उनको बोलिए। Classes में ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे आके और फ्री की जो Classes है वहाँ भी पढ़ सकते हैं। ऐप पे तो जो हम लोग वीडियो और पीडीएफ दे रहे हैं वो तो अलग चीज़ है, ठीक है।
हाँ डेली क्लास चलती है बेटा। हो गया क्लियर सभी का? ये पॉइंट सभी को क्लियर है बेटा? ये पॉइंट सभी को क्लियर है? यस नो, जल्दी करिए एक बार। ये पॉइंट सभी को क्लियर है? एक बार करिए इसको जल्दी से। बेटा मेरे पास क्लियर है सब कुछ। एग्जाम और कब से होंगे बेटा? देखिए एग्जाम देखो होंगे ना जनवरी में ही होंगे, उसके पहले यूनिवर्सिटियां तैयार तो होंगी नहीं, बस बोल रही हैं, लेकिन जनवरी के पहले कोई एग्जाम उग्जाम ये लोग लेने वाले हैं नहीं, ठीक है, ये चीज आप ध्यान दीजिएगा। ठीक, तो हो गया बेटा, चले आगे। अब देखो यहाँ पे बात करते हैं हम लोग किसके बारे में, ओंकोस्फीयर या हेंताकेस लार्वा के बारे में। किसके बारे में? हेंताकेस लार्वा के बारे में, ठीक, ये चीज आप ध्यान रखिएगा। ठीक, क्या बात करें, हेंताकेस लार्वा के बारे में बात करते हैं। तो भैया सबसे पहले इस पूरे लार्वा को देखा जाएगा और सही तरीके से देखा जाएगा जो इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो पेपर में कहां से आया था इसके बारे में ध्यान देना। पहली बात नंबर फर्स्ट पॉइंट के बारे में, तो कहता क्या है, हेंताकेस जो लार्वा है ओकोस्फीयर, इनके बारे में बात करें, कहता है it is the larva develop from the capsule, यानी जो लार्वा होता है ये कैप्सूल द्वारा डेवलप होता है, यानी जो अंडा होता है ना उनके कैप्सूल द्वारा ये बनता है, ठीक है। और ये कहीं ना कहीं कैप्सूल के अंदर ही क्या करता है, जो स्फेरिकल कैप्सूल होता है, स्फेरिकल कैप्सूल के अंदर ही ये लार्वा बंद रहता है, ठीक। तो बढ़िया लाइन, चलो ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या कह रहा है, कह रहा है कि इस लार्वा के, यानी कहता है it is covered by two cover ring, यानी इसके पूरे लार्वा के ऊपर दो अलग-अलग रिंग बने होते हैं। एक रिंग को हम लोग इंटरनल लेयर कहते हैं और एक लेयर को हम लोग एम्ब्रियोनिक लेयर, मतलब इंडो एम्ब्रियोनिक लेयर कहते हैं। दो लेयर में होगा। पहला क्या कहता है, आउटर सेल लेयर बोलते हैं, दूसरा हमारे पास इनर एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन होता है। तो ध्यान देना, हम लोग पिक्चर देख लेते हैं थोड़ा सा। तो यहाँ पे क्या है, ये देख रहे हो पूरा स्ट्रक्चर्स ना, ये पूरा स्ट्रक्चर्स है। इस स्ट्रक्चर्स को हम लोग क्या कहते हैं, आउटर लेयर कहते हैं। और जो ये वाली पूरी लेयर होती है इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग बोलते हैं एम्ब्रियोनिक स्पोर यानी एम्ब्रियोनिक लेयर कहते हैं, ठीक। तो ये चीज आप हमेशा ध्यान रखिएगा, क्या ये हमेशा आप ध्यान रखिएगा, ठीक। आगे बात करते हैं बेटा, अगला कह रहा है कि द इंटीरियर, अच्छा यानी कहने का मतलब क्या है कि जो पूरी अंदर की भाग है, जो इंटीरियर कंपोजिशंस हैं, आंतरिक भाग में ढेर सारे कोशिकाओं का समूह भरा होता है, यानी ढेर सारे सेल्स भरे होते हैं, ठीक क्या होते हैं, इनके बॉडी के अंदर मासेस ऑफ सेल, ढेर सारे सेल के कहीं ना कहीं बाहर देखने के लिए मिल जाता है। कहता है कि द एम्ब्रियो है सिक्स पेयर ऑफ हुक्स, यानी इनके बॉडी के अंदर क्या बनेंगे, छह अलग-अलग हुक्स बनते हैं। क्या बनते हैं, इनके जो एम्ब्रियो होती है, एम्ब्रियो के अंदर छह जोड़े, सिक्स पेयर मतलब छह जोड़े यहाँ पे हुक्स बनते हैं। इसी वजह से इन्हें क्या बोलते हैं, हेक्साकेंथ लार्वा भी बोला जाता है। क्या, हेक्साकेंथ लार्वा भी बोला जाता है। तो कभी भी आपसे पूछेगा कि हेक्साकेंथ लार्वा क्यों होता है, तो आप बता दीजिएगा बड़ी आराम से बेटा कि सिंपल तरीके से कि इनकी एम्ब्रियोनिक स्टेज जो होती है, एम्ब्रियोनिक ऐसे लार्वा जिनके एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर सिक्स पेयर हुक्स पाए जाते हैं, उसी के नाम के वजह से यहाँ पे हेक्साकेंथ रखा गया है, ठीक है। ये चीज आप याद रखेंगे, कोई दिक्कत किसी को नहीं है, ठीक। आगे बढ़े बेटा, आगे नंबर फाइव कहता है, नंबर फाइव के बारे में कहता है कि ये फैलता किससे है। अब बात करें ओंकोस्फीयर के बारे में, ठीक क्या आता है ओंकोस्फीयर ग्रेविड जो यहाँ पे क्या होता है, प्रो लॉटिक होते हैं, क्या होते हैं, प्रोलॉगिट, क्या बोलते हैं इसको, आ, हाँ ऐसा होता है कि एंकोस्फीयर के, एंकोस्फीयर जो होता है पूरा पूरा जो हेक्साकेंथ होता है जिसको बोलते हैं ओंकोस्फीयर, जो ग्रेविड होता है, ठीक, एंकोस्फीयर ग्रेविड के जितने भी हमारे पास कह सकते हो कि प्रो, इसको बोलते हैं लाइटिक, प्रोलाइटिक, ठीक, प्रो, प्रोग्लाइटिक के अंदर ये कहीं ना कहीं बंधा होता है, कहीं लिखा होगा शायद ना, हाँ लिखा तो प्रोलाइटिक, प्रोग्लाइटिक जो होती हैं, प्रोग्लाइटिक के लाइटिक के अंदर कहीं ना कहीं ये बंधे होते हैं, ठीक। आगे बात करता है, एक मिनट बेटा पानी पी ले तो फिर बोल रहा हूं, आवाजें निकल नहीं रही कभी कभी, एक मिनट, चलिए ठीक। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है कि अगला बेटा कहते हैं लास्ट पॉइंट में नंबर सिक्स के बारे में बात करता है, तो कहता है कि ये आते कैसे हैं, इनके बारे में बात करें तो जितने भी हमारे वेस्ट मटेरियल होते हैं, क्या होते हैं, जितने भी हमारे वेस्ट मटेरियल होते हैं, यानी कौन किसके वेस्ट मटेरियल, हम बात करते हैं मल के बारे में। जब मल बाहर निकलता है और आगे से आगे की ओर विकसित करने के लिए जो सुअर होते हैं, पिग होता है, पिग के अंदर कहीं ना कहीं ये जाता है और पिग के अंदर ये इनका पूरा डेवलपमेंट होता है, यानी पिग जो होता है इसका प्राइमरी होस्ट के रूप में काम कर रहा होता है, ठीक है।
यानी पिग के अंदर कहीं ना कहीं ये जाएगा और कुछ दिनों तक वहां पे रहेगा, ठीक है। जो एंकोस्पीयर होता है वो पिग के एस्टेंटाइन में घुस जाता है और एस्टेंटाइन के घुसने के बाद जो उनके एम्ब्रियोनिक लेयर होती है वो पूरा घुल जाती है और जो लार्वा होता है उनके मांसपेशियों तक पहुंच जाता है। और बाद में यदि उसी पिग को ह्यूमन खाता है आधे पका हुआ, अर्ध पका हुआ का मतलब होता है कि यदि हम सुअर के मांस को यानी पिग के मांस को ठीक तरीके से नहीं पका के खाते हैं, जो भी लोग खाते हैं मेरे को तो नहीं पता, मैं तो हम शुद्ध शाकाहारी वाले लोग हैं, ठीक है। तो जो लोग खाते हैं यदि अध पका हुआ सुअर का मांस खाते हैं, यदि उनके अंदर ओंकोस्पीयर होता है तो हमारे बॉडी में भी वो चला आता है और हमारे बॉडी में आके सेकेंडरी होस्ट के रूप में हमको हमारे ऊपर मतलब सेकेंडरी होस्ट हमको बनाता है और अपने गेस्ट होके वहां से लगातार न्यूट्रिएंट मटेरियल लेता रहता है। तो इसमें बहुत बड़ी चीज है, ये पांच लाइन आप याद करिएगा, ठीक है। ऊपर वाली लाइन ये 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 पांच तो आप याद कर लेंगे, आपके लिए क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ग्रेविड अच्छा हाँ प्रोग्लोटिक, अच्छा इन, इन टीलिया सोलियम में दिखता है ये, हाँ टीलिया सोलियम बेटा दिखता है, ठीक है, ये टीलिया सोलियम के बारे में ही पढ़ रहे हो, ठीक। ओके चांदनी, ओके हो जाएगा बेटा, देखो आगे होगा शायद ना, यहाँ पे है ब्लैडर लार्वा ना, ब्लैडर लार्वा यहाँ पे है, ठीक है, उनके बारे में देख रहे हैं अभी, ठीक। अभी देखो यहाँ पे हमारे पास ये पूरा मिलता है ना, इनके स्ट्रक्चर्स के बारे में बात करेंगे तो फिगर आप बनाइएगा तो भी सही है, चलो ले लेते हैं फिगर, ठीक है। फिगर में क्या देखना है, इनके बॉडी के अंदर ये हमारा प्राइमरी और जिसको एंडोडर्मिस कहते हैं वो दिखाई दे रहा है, ये पूरा हमारा एम्ब्रियोनिक लेयर है, एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन बोलते हैं। और ये जो पतला सा लेयर होता है इसको ओंको स्पाइरल क्या बोलते हैं, ओंको स्पाइरल मेम्ब्रेन कहते हैं। दूसरी चीज, किनके बॉडी के अंदर छह हुक्स मिलेंगे, एक हुक्स यहाँ, एक यहाँ, यानी एक पेयर, दो पेयर, तीन पेयर, चार पेयर, दो पेयर इसके ठीक पीछे होते हैं, ठीक है। मतलब दो पेयर यहाँ दिखाई दे, मतलब स्पेशली कैसे दिखाई दे रहे हैं, एक यहाँ दिखाई दे रहा है, मतलब एक पेयर यहाँ, एक पेयर यहाँ, एक दो पेयर यहाँ, मतलब यहाँ पे एक एक पेयर यहाँ दिखाई दे रहा है, ठीक इसके पीछे भी उतने होते हैं ना, तो छह पेयर यहाँ पे हमको आ, क्या मिल जाएंगे, हुक्स मिल जाएंगे, इसीलिए हेक्सा के नाम रखा गया है, ठीक है। उसके बाद ये हुक्स रीजन मेम्ब्रेन होता है, जहां पे हुक्स इसके बाहर देखने के लिए नहीं मिलता है, इनको सिक्योर करने के लिए काम करता है। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास एक लिगामेंट्स होता है, लिगामेंट्स में कोई कहानी है नहीं। हाँ, सोमैटिक सेल के बारे में बात कर लो, सोमैटिक सेल्स इनके बॉडी के मासेस को आ, कहीं ना कहीं बढ़ाते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास क्या मिल जाएंगे, जर्मिनेटिव सेल्स मिलते हैं। ये जर्मिनेटिव सेल्स आगे बढ़ के इनके पूरे मास को इंक्रीज करने का काम करते हैं, ठीक है। और आ, कोई नर्वस सिस्टम, नर्व लेयर यहाँ पे डेवलप होता हुआ दिखाई देता है, लेकिन डेवलप होता नहीं है, ये चीज आप ध्यान रखिएगा। और बाकी कोई तो जरूरी नहीं है, तीन चार नाम आप लिख लीजिएगा, आपको काम आ जाएगा, ठीक। आगे बात करते हैं यहाँ पे अगले टॉपिक के बारे में। हमारे पास अगला है यहाँ पे क्या, सिस्टी सर्कस। क्या बोलते हैं, सिस्टी सर्कस। तो सिस्टी सर्कस जो लार्वा है इनके बारे में बात करो या फिर हम लोग ब्लैडर लार्वा के बारे में बात करें, क्या बात करें, ब्लैडर लार्वा क्या होता है या सिस्टी सर्कस लार्वा क्या होता है, इनके बारे में बात करें तो पहली लाइन यहां से आती है बेटा कि जो सिस्टी सर्कस लार्वा होता है उनका डेवलपमेंट जो होता है वो अंकोस्पीयर से होता है, यानी अंकोस्पीयर ही आगे चल के सिस्टी, सिस्टी सर्कस लार्वा यानी सर्कस लार्वा का फॉर्मेशन करता हुआ नजर आता है, ठीक है। अब इनके कुछ साइलेंट फीचर आपको दिए गए हैं, क्या इनके कुछ साइलेंट फीचर आपको दिए जा रहे हैं। पहला यहाँ पे कहता है कि ये कहाँ पाए जाएंगे, जितने भी हमारे सुअर होते हैं, पिग होते हैं, पिग के मांसपेशियों के अंदर, मसल्स के अंदर ये हमको देखने के लिए मिल जाएंगे। पहली चीज नोटेड पॉइंट है। पहले देखो किसी भी लार्वा के पोजीशंस के बारे में जरूर बताओ, क्या किसी भी लार्वा के, किसी भी लार्वा के पोजीशंस के बारे में जरूर बताओ कि उसकी पोजीशन कहाँ है, कहाँ पाया जा रहा है। तो पहले बोलोगे कि ये कहाँ पाया जाएगा, ये जो हमारा पिग होता है, सुअर होता है ना, सुअर के मसल्स के अंदर ये पूरा लार्वा कंडीशन देखने के लिए मिलता है। दूसरा कह रहा है, दूसरे पॉइंट में अंदर, दूसरे पॉइंट का मतलब होता है इनके अंदर क्या होता है, ये द्रव्य से भरे होते हैं, मतलब ये ब्लैडर स्ट्रक्चर्स में होते हैं और इनके अंदर क्या होते हैं, ढेर सारे फ्लूइड भरे होते हैं। क्या होते हैं, ढेर सारे फ्लूइड भरे होते हैं। तो ये क्या पाए जाएंगे बेटा, यहाँ पे ये फ्लूइड फील्डेड बोलते हैं इनको, इनके अंदर ढेर सारे फ्लूइड होते हैं। क्या होते हैं, फ्लूइड होते हैं। और इसी वजह से, मतलब फ्लूइड होने के वजह से हम इन्हें क्या बोलते हैं, ब्लैडर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ब्लैडर बोलते हैं। और फ्लूइड भरे होते हैं और इसीलिए क्या बनाते हैं, फ्लूइड के वेसिकल बनाते हैं। क्या, फ्लूइड से भरे हुए वेसिकल से निर्मित होता है ये पूरा पूरा इनका स्ट्रक्चर्स, इसीलिए क्या कहते हैं हम लोग इनको, ब्लैडर लार्वा भी कहते हैं, ठीक है। तो कोई पूछेगा ब्लैडर लार्वा क्यों, तो बता देना कि ये कहीं ना कहीं ओंकोस्फीयर के बाद इनकी जो बॉडी के पोस्टीरियर एंड होता है, पोस्टीरियर एंड में ये क्या बनाते हैं बेटा, ये हमारे पास फ्लूइड फील्डेड वेसिकल का फॉर्मेशन करते हैं, इसीलिए इन्हें हम लोग ब्लैडर कहते हैं या ब्लैडर लार्वा का नाम दे देते हैं, ठीक है। आगे कहता है कि ब्लैडर के बारे में कि ब्लैडर कैसा होता है। ब्लैडर के ऊपर दो लेयर लगे होते हैं, इनके ऊपर क्या होता है बेटा, दो लेयर लगा होता है। फर्स्ट लेयर को हम लोग क्या कहते हैं, फर्स्ट लेयर को आउटर लेयर कहते हैं, जो क्यूटिकल की बनी होती है। किसकी बनी होती है, क्यूटिकल की। नोट कर लेना बेटा, आईएमपी हो सकता है, ठीक है। तो ये क्यूटिकल की बनी होंगी और इंटरनल लेयर जो होती है वो हमारा डर्मल लेयर होती है, यानी अंदर के लेयर हमारे डर्मिस के बने होंगे। क्या होंगे, डर्मिस के बने होंगे, एपिडर्मिस के नहीं, डर्मिस की बने होंगे। और बाहर के लेयर किसकी, क्यूटिकल की बनी होंगी। तो ये दोनों लेयर को ध्यान रखिएगा। पेपर में टू द पॉइंट लिखो, इतना लिखो कि टीचर समझ जाए।
आ, इस आ, सर इस लार्वा के बॉडी को ही सुलक्स कहते हैं। हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, आगे देखो। अब दूसरा कह रहा है बेटा यहाँ पे नंबर फाइव क्या कह रहा है, कह रहा है कि द फ्लेश। अच्छा इनके बारे में बात करें कि आखिरकार हमने देख लिया कि इनके दो लेयर डिजाइन है। कैसे है बेटा, दो लेयर डिजाइन है। अब हम लोग यहाँ पे यदि सिस्टी सर्कस लार्वा के बारे में बात करते हैं तो ऐसा कहा जाता है कि जो सिस्टी क्या सिस्टी सर्कस लार्वा होते हैं या सिस्टी सर्कस होते हैं, सिस्टी सर्कस वाले जितने भी पिग होते हैं, पिग के जो मांस होते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, हम लोग उन्हें मिजली, क्या बोलते हैं, मिजली पोर्क के नाम से जाना जाता है। तो मिजली पोर्क एक वर्ड आता है, क्या आता है, मिजली पोर्क यानी पोर्क। क्या मिजली पोर्क, आप ध्यान दीजिएगा, ये लाइन आप याद करिएगा नोट में, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं। तो यहाँ पे मिजली पोर्क क्या है, तो आप बताइएगा कि जिस भी पिग के, क्या जिस भी पिग के मसल्स के अंदर और सिस्टी सर्कस पाया जाएगा उस मसल्स को हम लोग क्या बोलते हैं, यहाँ पे मिजली, क्या बोलते हैं, मिजली पोर्क के नाम से ध्यान देते हैं, ठीक है। और अगला बोलता है कि further development of the cysticercus occurs inside the man, यानी दूसरा जो इसका होस्ट होता है वो ह्यूमन होता है। क्या होता है, सेकेंडरी जो होस्ट होता है वो ह्यूमन होता है। ये ह्यूमन के ऊपर कहीं ना कहीं ये लगातार क्या करते हैं, सेकेंडरी होस्ट के रूप में ह्यूमन को और रिसीव करते हैं और वहां से अपना न्यूट्रिशन आगे बढ़ाते हैं और अपने आप को डेवलप करते हैं, ठीक है। ये चीज आप याद रखिएगा, ठीक है। इतनी बारी तो आपकी समझ में आ गई और इसमें है नहीं। यहाँ पे स्टोरियो अच्छा बुलेटेड ऑनिक पाए जाते हैं, एक गर्दन होगी बड़ी सी, ऊपर क्या होता है यहाँ पे हमारे पास रोस्टल हुकर होता है जहां से ये क्या करते हैं न्यूट्रिएंट मटेरियल रिसीव करते हैं बेटा। ये हमारे पास हाँ सो यहाँ पे क्या पाए जाएंगे, स्कोलेक्स, क्या बोलते हैं, सोलेक्स पाए जाएंगे। तो भैया ये जो इसकी मुंडी होती है उसी की जो निशा आप अभी बता रही थी ना बेटा, वही बो, बोल रहा है बहन, ठीक है। ये सकर होते हैं, ठीक है। दो सौ हमारे छोटे छोटे क्या होंगे यहाँ पे वन पेयर में सकर पाए जाएंगे और नीचे हमारा ब्लैडर का स्ट्रक्चर है उसके बारे में तो आप जानते हो, ठीक है। ये इनका मतलब ये इनका क्या है, ये इनका इंटरनल स्ट्रक्चर सिस्टी सर्कस का, ठीक है, विथ किसके साथ, जो हमारे पास एमसीक्यू होगा या राइटिंग। बेटा देखो इस बार का जो एग्जाम है ना वो एमसीक्यू नहीं होगा, मैं पहले बता रहा हूं। पहली बार एमसीक्यू हो गया था क्योंकि उसमें कोविड चल रहा था, यहाँ पे सत्र बराबर चल रहा है, पूरा लिखने वाला होगा, ठीक है। पेपर पैटर्न किसी दिन बताऊंगा आपको, ठीक है। अभी थोड़ा सिलेबस और यूनिवर्सिटी का आना बाकी है। इम्यूनोलॉजी पढ़ा दो, पढ़ा देंगे सुदामा पटेल बेटा, पढ़ा देंगे इम्यूनोलॉजी, ऐसा कुछ है नहीं, बस पहले जो Classes चल रहा है जिसको छोड़ेंगे बीच में ना, इसके देखो दो यूनिट, दो यूनिट इसको करा देंगे, फिर सेकेंड मतलब दूसरे का हम लोग दो यूनिट करेंगे, ठीक है। बहुत ज्यादा इसमें क्लास नहीं है।
महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ का जितने बच्चे देखने वाले हैं वीडियो, मैं बता दूं कि आज जो तारीख हमारे पास है, ठीक है, 20 नवंबर 2022 से महात्मा गांधी का काशी विद्यापीठ का जो पीजी का सिलेबस है वो बदलने की कोशिश कर दिया गया, यानी बदलने की पूरी गुंजाइश हो गई है कि महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ का सिलेबस बदल दिया जाएगा, ठीक है। बहुत सारे मैथ का बदल दिया गया है, अब तक आ गया है एमए का कई कई हमें हिंदी, एमए होम साइंस, बहुत सारे एमए सोशियोलॉजी के काफी सब्जेक्ट एमए के जो थे उनके जो सिलेबस है वो बदल दिए गए हैं। तो हमको जहां तक उम्मीद है कि एमएससी की सिलेबस यदि बदल गई है मैथ की, तो Zoology की भी सिलेबस महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ का बदलने वाला है। प्लीज सारे बच्चे अपने अपने कॉलेज में पता लगा ले कि उनके यहाँ सिलेबस अभी आया कि नहीं आया। ऐसा रिपोर्ट आ रहा था इंटरनल, वरना हमारे सूत्रों से पता चला है कि महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ का सिलेबस बदलने वाला है, जल्द ही बदलने वाला है, ठीक है। ये चीज आप ध्यान रखिएगा। M.Sc. Zoology बेटा change, Nisha M.Sc. Zoology change हो गया इसी बार, ऐसा अगले बार नहीं इस बार ही चेंज कर देंगे लोग, इसी बार उम्मीद है। लोग अभी बैठक चल रही है, ठीक है, इंटरनल मतलब जो इंटरनल लिंक है वहां से आ, हमारे सूत्रों से पता चलेगा तो हम बताएंगे जरूर। अभी चल रहा है, ऐसा बता रहे थे टीचर्स कि अभी परमानेंट सर आते हैं तो वो परमानेंट सर बता रहे थे कि हाँ कॉलेज में ऐसा है कि आ, बाकी सिलेबस मास्टर्स के बदले जा रहे हैं, Zoology और बॉटनी केमिस्ट्री के भी बदले जाएंगे, मैथ बदल गया, स्टैटिक्स बदल गया, तो ये भी बदल दिया जाएगा, ठीक है, ठीक। तो चलते हैं यहाँ पे, आ, हमारे पास ये हो गया बेटा। तो देखो ये टॉपिक तो क्लियर है ना, थर्टी मिनट का टॉपिक है, थर्टी मिनट के टॉपिक में हमने दोनों लार्वा को देख लिया। अब देखो अगला क्लास इसी में है एनिलिडा के बारे में। तो एनिलिडा के बारे में हमको पढ़ना भी है नहीं, एनिलिडा का आगे पढ़ना है तो आगे हम लोग देखेंगे, ठीक है, आगे देखेंगे। एनिलिडा के अंदर एक लार्वा होता है जिसको ट्रोकोफोर लार्वा कहते हैं, बहुत बार देखे हो, कोई दिक्कत नहीं, स्क्रीनशॉट कर लो, ठीक है, मैं पढ़ा दूंगा बाद में। ये आप इसको कर लो, ये सिम्टम्स आप जानते ही हो, ये स्क्रीनशॉट कर लो ट्रोकोफोर लार्वा को, आप इसको पढ़ लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, ये इसका फिगर है, ठीक है बेटा, ये कंक्लूजन पॉइंट्स हैं, तो आप याद करिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है कि फैसियोला हेपेटिका के बारे में हम लोग क्लास देख रहे थे और इसमें हम लोग ऑर्डर देखे थे अलग अलग पांच लार्वा के फॉर्म में। पहला पहला हमारे पास याद कर लेना, हमारे पास क्या था यहाँ पे, और क्या था, मिरासीडियम लार्वा था, स्पोरोसिस्ट था, रेडिया था, सर्केरिया था, मेटा सर्केरिया लार्वा था। ये पांच लार्वा हमने फैसियोला हेपेटिका के अंदर डिटेल किया था, ठीक है। उसके बाद हमने टीनिया सोलियम के अंदर बात किया और टीनिया सोलियम के अंदर हमने दो लार्वा स्टेज देखा। क्या देखा? टीनिया सोलियम के अंदर हमने दो लार्वा स्टेज देखा। पहला कौन सा देखा? ओंकोस्पीरा स्पोरो के बारे में बात करते हैं, इसको और हेक्साकेंथ के बारे में बात बोला गया, और दूसरा हमने ब्लैडर लार्वा के बारे में बात किया। यानी दो लार्वा हमने किसके बारे में, टीनिया सोलियम का देखा, और हमने पांच लार्वा का फेसियोला हिपैटिका के बारे में बात किया, ठीक है बेटा। तो कहीं ना कहीं हम लोगों ने जितने सात लार्वा स्टेज को देखे हैं, यानी HELMINTHES के अंदर ये सातों लार्वा काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, आप सही तरीके से इनको याद कर लीजिएगा। सबका डायग्रामिक स्ट्रक्चर हमने इस क्लास के अंदर आपको ठीक तरीके से दिखा दिया है। आप ये वीडियो, इसके पहले कल वाली वीडियो जो थी उसको कंप्लीट करेंगे तो पूरा HELMINTHES के लार्वा आपको खत्म हो जाएगा कि पैरासाइट जो HELMINTHES पैरासाइट्स होते हैं उनमें डिफरेंट डिफरेंट जो LARVAL FORM होता है वो कैसे पाया जाता है। यदि कोई का प्रॉब्लम हो तो आप पूछ लो आप लोग। हाँ पीडीएफ दे देंगे बेटा। अब बेटा देखो कॉलेज का नहीं पता, हम लोग कॉलेज तो नहीं बता सकते, लेकिन सेंट्रल मतलब जो स्टेट यूनिवर्सिटियां हैं या फिर जो भी यूनिवर्सिटी है ना, सिलेबस रिलीज होता है तो हम लोग चेक करते रहते हैं। यदि सिलेबस रिलीज होगा नया वाला तो आपको बताया जाएगा, ठीक है, ये चीज आप ध्यान रखिएगा, ठीक। कोई दिक्कत किसी को बेटा? टू थ्री फोर भी स्टार्ट कर दीजिए। हाँ स्टार्ट करेंगे बेटा, स्टार्ट करेंगे बस। चले बेटा आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल के क्लास में लेके अपने नए वीडियो के साथ नए Classes के अंदर। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिएगा, हम अपना रखते हैं। मिलते हैं कल इसी टाइम नौ बजे अपने इसी ऑनलाइन के सेशंस में। आप लोग अपने स्टूडेंट के साथ पढ़ने वाले बच्चों को यूँ ही बताते रहे कि VNR Classes आपके लिए सपोर्ट करता रहता है। आपका शुक्रिया अदा है कि काफी बच्चे अभी क्यूरी डाल रहे हैं कि सर मेरे को कोर्स चाहिए, मेरे को कोर्स चाहिए, तो सभी बच्चे आते रहे, हम उनके यूँ ही सपोर्ट करते रहेंगे, ठीक है। अच्छा एनईपी अगले ईयर हो जाएगा, कोई नहीं कोई नहीं, ठीक, अगले ईयर हो जाएगा। सब लोग एक बार वीडियो को लाइक करते जाइएगा बेटा, जितने लोग आए हैं एक बार लाइक करिएगा ताकि बाद में कोई वीडियो देखे तो ये बत, ये थोड़ा लगे कि नहीं आए थे बच्चे और क्लास लिए थे और इतने लोग उसमें पार्टिसिपेट किए थे। लाइक रेट ही आपको बताता है कि कितने लोग हमारे पार्टिसिपेशन है, ठीक है। तो जल्दी कर ले, चलते हैं अगले क्लास में मिलेंगे बेटा, तब तक के लिए take care, bye bye and जय हिंद।